तार्गास ने अपनी पूजा शुम कराए चारों और आतम को भैल गया यक्ज बंद हो गई पूजाएं बंद हो गई चारों और हाहाँ पार मच गया अब पूरी कृच्छी परसंद कर मंद हो गए तार्गास ने अकि बन शाली होकर के सर्वत फर आक्रमण करके देहता को भी परस्त कर देता देहता हागे और कहते हैं कि परवतों की घुफाओं में शुप करके देवगाओं ने अपना समय भिताए DR. अज्छा ने कहाँ समय भिताए गुफाओं में चिंचे के कहीं तार का सुख आके हमको मारना देते देवताओं को भी मारे मारे ढूंदना पड़ा क्युक्कि कर्मों की गती बड़ी नारी होती है कर्मों की गती बड़ी हमारे एजयान देने जिपाता देवताओं को कौम से कर्म का दंद मिला है देवता रादा दक्ष के यक्य में शामिल हुए थे कहां शामिल हुए थे शंकर जी के विरोध में जो यक्य कराया गया था उस यक्य में देवता शामिल हुए थे उसी कर्म का आज परिणाम एता मिल रहा है कि देवताओं को मारे मारे भटगना को देवताओं को बोलो बड़े दुखी देखें अब विचार करने लगें कि हमको हमारा पद दोबारा कैसे मिले कोई MLA विधाय कोई MP हार जाए ना हार जाए कोई MP अगर या कोई विधाय क्या सब्सक्राइब में MLA हार जाए तो अगले 5 साल उसी में लगा रहता है कि दोबारा परसी कैसे देवतार सोच रहे हैं कि दोबारा हमों हमारा पद कैसे प्राप्त हो सोचा कि दोबारा पद तो हमको हमारे गुरू ही दिला सकता है तो बारा पद कौन दिला सकते हैं बोलो हमारा गुरू में सामरत रहे हैं गुरू तुमको वो दिला सकता है जिससे तुम अलग गुरु के अंदर वो सामर्थ है महाराजु को तुम्हारा पद जोबारा प्राप्त करा सकते हैं। बुले सद गुरुदेव अगवान की। गुरु के पास दे ब्रस्पति जी के पास। गुरुदेव दिपास करें। गुरु दिपास दे ब्रस्पति जी के तूपति जी के पास। गुरू क्या बोले देखो तुम सब को पताएं के नाम जपने से कल्याण हो गाले कि नाम को बताएगा उपाएं संस फकीर बताएगे ग्यान लेना जीवन में तीर चीजें जरूर होनी चाहिए कितनी चीज़ें एक संद एक द्रंद और एक मंद कितनी चीज़ें एक संद एक द्रंद और एक जिसके जीवन में ये तीन चीज़ें हैं महाराज कदाचिक उसका पतर होने वाला तीन चीज़ें गुरु ने उपाय बताया कि ऐसा करो परवत राज हिमाचन के यहां जाओ पिछले जन्म में परवत राज माचन ने माँ भगवती की तपस्या की थी माँ भगवती ने उनको बर्दान किया था कि मैं कन्या बन करके तुमारे घर जन्म लूंगी अब परवत राज अगर माँ भगवती को पुतारेंगे तो मा भगोती उनके घर गन्या बन करके जन्द लेगी देवता बड़े प्रसंद होगे उपाए पता लगे आनों बड़े प्रसंद होगे गुरु जी को प्रणाम करके चले